आज का विषय टोटो पे है। अब टोटो कहने पे आज पूरा हिंदुस्तान समझता है टोटो क्या है। मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूं। आज ढूंढ के बहुत सारे कागजों के बीच ये कागज मिली है। ये कोई साधारण कागज नहीं है, ये कागज है जिसपे arvind kejriwal जी के दस्तखत हैं। 7/6/2013 का arvind kejriwal जी के घर का एड्रेस भी लिखा हुआ है, केजरीवाल जी के हस्ताक्षर भी है, और ये एक शपथ है, एक एफिडेविट है जो केजरीवाल जी ने लिया था 2013 में। क्या था ये शपथ? मैं लाल बत्ती की गाड़ी नहीं लूंगा, मैं अपने लिए सुरक्षा नहीं लूंगा, मैं बड़ा बंगला नहीं लूंगा, इत्यादि इत्यादि। जन लोक, लोकपाल बना दूंगा, सब कुछ बढ़िया कर दूंगा, दुनिया बदल दूंगा, पेरिस बना दूंगा, जर्मनी बना दूंगा, सब कुछ है इसमें। मगर मुख्यतः लाल बत्ती गाड़ी नहीं लूंगा, वो तो चलो मोदी जी ने लाल बत्ती ही हटा दी तो अब उपाय ही नहीं है। सुरक्षा नहीं लूंगा, खैर आप जानते हैं उसकी हालत। बंगला नहीं लूंगा, अब बंगला नहीं लूंगा से बंगले की क्या हालत है, किस प्रकार का वो बंगला तो नहीं कह सकते हैं। शीश महल के इन्वेंटरी, कल जो पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट है दिल्ली की, उन्होंने शीश महल arvind kejriwal जी की सरकारी आवास के इन्वेंटरी को जारी किया। ऐसे मीडिया के माध्यम से हमें मालूम पड़ा है। मीडिया के सारे दस्तावेज, टीवी चैनलों में सारे दस्तावेज चल रहे हैं, मीडिया के बंधु इसको उजागर भी कर रहे हैं। जब हमने टीवी में और मीडिया में ये सब कुछ देखा तो हमसे भी रहा नहीं गया। कल से टोटो के विषय में पूरी जानकारी ली जा रही है, ये टोटो क्या है और पूरे बंगले में किस प्रकार की साजो सामान और ऐशो आराम। मुझे तो कभी-कभी लगता है जो शहंशाहे आलम रहे होंगे, जहां पनाह रहे होंगे, वो सब भी इस प्रकार की वस्तुओं से महरूम रहे होंगे। अब मैं, मैं बता देता हूं, window curtain operated with motor and track, मतलब कर्टन तो समझ में आता है, पर्दा। हमारे घर में तो पर्दा ऐसे ही खींचते हैं, पता नहीं आपके घर में ऐसे ही खींचते हैं ना, पर्दा ऐसे खींचते हैं। और जो थोड़े बड़े लोग हैं उनके पर्दे में होता है ऐसा कोई होता है, एक रस्सी लटकी रहती है, वो रस्सी को खींचने से पर्दा ऐसे ऐसे हो जाती है बस। मगर यहां तो मोटर एंड ट्रैक है, equipped with body sensors and remote control. Body sensor और रिमोट कंट्रोल भी है। तो ये सब मिला करके 4 करोड़ से 5.6 करोड़ तक के पर्दे, बॉडी सेंसर और उसके बाद उसमें remote control, motor and track. ये रिसर्च होगा इसके ऊपर पूरा, क्या होता पर्दा कैसा है ये देखना है एक बार।
ओलेड टीवी सोनी की, ultra slim smart 4K voice control TV, 65 inches बटे 75 इंचेस बटे 85 इंचेस, मुझे तो समझ नहीं आ रहा है। वॉइस कंट्रोल, वॉइस कंट्रोल बहुत आवश्यक है, वो सब कुछ वॉइस से ही कंट्रोल करते हैं, तो इसलिए वॉइस कंट्रोल। वो कितने की है? चौसठ लाख रुपए की टीवी। अब ये क्या चीज है ये भी देखना पड़ेगा। ओलेड टीवी सोनी की, स्लिम है, बहुत अल्ट्रा स्लिम है और 64 लाख रुपीस की है, वॉइस से कंट्रोल हो जाती है। फिर है Bose F one loud speaker with, ये क्या है? सब वूफर, ये क्या होता है? कुछ है वूफर, सब वूफर कुछ तो लगा हुआ है।
आवाज़ वाज सुनाई देगा अच्छा मधुर
अच्छा मधुर आवाज आएगी, अच्छा। तो उससे हजार watt RMS flexible array loud speaker, ये 4.5 लाख का है। हाँ, मैं बंगला नहीं लूंगा, फिर वूफर लगाया है। फिर है उसमें ओसाडा premium full body massage chair, थक जाते होंगे ना वो, कितना घूमते हैं और सब, ना नहीं नहीं बातों से तो थक ही जाते हैं, चलते भी तो कितना है ना।
बातों से बातों
वो बंगला इतना बड़ा है, 3000 स्क्वायर फीट का बंगला है, उसी में उसी में घूम घूम के थक जाएगा आदमी। उसमें घूम घूम के थकने के बाद वो इस चेयर में बैठ जाते हैं, जिस चेयर का दाम है 4 लाख रुपए, वो मसाज कर देगा चेयर, फिर वो कुछ ओसाडा चेयर है। उसके बाद है रिक्लाइनर सोफा, जब मसाज हो जाएगा तो ऐसे करके बैठेंगे सोफा में। वो सोफा 10 लाख रुपए का है, वो भी मोटराइज्ड रिक्लाइनर है, रॉकिंग एंड रिवॉल्विंग मैकेनिज्म, मतलब खाली ऐसे बैठने से भी मजा नहीं आएगा, रॉकिंग होगा और फिर रिवॉल्व रिवॉल्व भी करेंगे चारों तरफ, तो वो 10 लाख रुपए खर्च होगा उस पर। पूरे 3000 स्क्वायर फीट घूमने के बाद उस सोफा में बैठेंगे। फिर 80 वाट का फ्री स्टैंडिंग ल्यूमिनेयर, ये क्या होता है? Uniform illumination touch control panel for individual on off dimming and colour tuning, 9.5 lakh. ये 9.5 लाख रुपए में, अच्छा ये वो मतलब अपने मन से वो लाइट वाइट कंट्रोल करेंगे, मतलब आप बोलेंगे अब डिम हो जाओ तो वो डिम हो जाएगा, फिर बोलेंगे अब चारों तरफ ठीक यूनिफॉर्म इल्यूमिनेशन हो जाओ तो हर जगह एक जैसे लाइट हो जाएगी, अब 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 लाल रंग कर दो तो वो लाल हो जाएगा।
पिटाई करनी होगी। महिला सांसद की पिटाई करनी होगी।
हाँ, मतलब किसी की पिटाई विटाई करनी हो तो बंद हो जाओ, तो मतलब जो भी है ये जो बोलेंगे लाइट सब वैसा होगा, लाइट वैसे हो जाएगा। उसका दाम लगभग 10 लाख रुपए का वो लाइट है। फिर 12 watt LED smart tunable down light, ये क्या होता है पढ़ना पड़ेगा। Small LED module facility of dimming and switching on and off through app, ये है 19.5 लाख रुपए का। ये पता नहीं क्या होगा, मतलब मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है। मेरे को जो समझ में आ रहा है ये light on and off app के थ्रू से होगा, मतलब वो घर में प्रवेश नहीं किए होंगे, ऑफिस में होंगे, उनको मन करेगा कि आज मैं जाऊं तो घर में थोड़ा रोशनी कम कम रहे, मैं थोड़ा पकौड़ा खाऊं, चाय पीऊं, तो वहीं से बोल देंगे ए, लाइट कम करो, तो वहाँ कम हो जाएगा। तो इस प्रकार से उन्होंने लगभग 20 लाख रुपए ये सब इस पे खर्च कर दिया है। Arvind Kejriwal ऑटो में लटक के आए थे, याद है? ये सारे लोग जितने इनके टीम के लोग थे वो कैसे आए थे, इनके पास कुछ नहीं था। सब कोई ऑटो के आगे 3 लटके हुए थे, ऑटो के पीछे 3 लटक के कि हम शपथ ग्रहण समारोह में जा रहे हैं। और वो Arvind Kejriwal जी का वैगनार अभी आएगा, अभी होगा, कहीं ना कहीं होगा, वो, वो नीले रंग का वैगनार था, हाँ वो निकलेगा, निकलेगा अभी, वो अभी उसकी ड्रेसिंग पेंटिंग हो रही है, वो अभी निकलेगा, थोड़े दिन बाद उसी में घूमेंगे, देखिएगा, और वोट मांगेंगे। हाँ, ये सबसे महत्वपूर्ण चीज, फ्रिज, फ्रिज ठंडा पानी अभी पिया है ना आपने। Samsung flex family hub French multi door refrigerator 934 litres. मतलब हम लोग तो खाली फ्रिज बोलते हैं, और जो थोड़ा ज़्यादा पढ़े लिखे हैं वो रेफ्रिजरेटर बोल देते हैं। इसका नाम देखिए, flex family hub French multi door refrigerator. उसमें क्या-क्या होता है सुनिए, मैं तो अंडरलाइन करके लाया हूं। The fridge auto open doors have touch sensors, you don't need to pull open the door. हम लोग तो डोर ऐसे खोल देते हैं फ्रिज का और घटाघट पानी पी के फिर धड़ाक से बंद कर देते हैं। हमारी मम्मी बहुत डांटती थी, बहुत जोर से फ्रिज बंद करने से अब बोलती थी फ्रिज खराब हो जाएगा, पता नहीं आप डांट खाएं कि नहीं। हम तो बचपन में बहुत डांट खाए हैं क्योंकि वो जोर से बंद कर देते थे, तो पूरे जीवन में हम लोग का एक ही फ्रिज होता था। मतलब बचपन में जब हम लोग जन्म हुए थे तो फ्रिज आया था घर में, जोर से फ्रिज बंद करने से सब डांट खाए होंगे आप लोग। मगर इसलिए Arvind Kejriwal जी के घर में वैसा फ्रिज है, डोर खोलना नहीं पड़ता है, सेंसर से ही मतलब वो पास में जाने से अपने आप डोर खुल जाता है। Touch sensors, don't need to pull the door open, when you lightly touch the door automatically opens, खुद ब खुद खुल जाता है। उसके बाद क्या होता है, उसके अंदर क्या है देखिए, जो तो खाना है वो तो अलग विषय है। AI vision, artificial intelligence vision है फ्रिज के अंदर। Camera manages the list of food items kept inside the fridge and automatically updates the list on a smart touch screen on the door of the refrigerator.
Manish Sisodia निकाल न ले उसमें।
Refrigerator, हाँ वो सब आ जाएगा, राजमा चावल, छोले, कुलचे, सब यहाँ कहाँ कहाँ क्या क्या रखा हुआ है इसको आपको देखना नहीं पड़ेगा, वो automatically AI sensor, artificial intelligence. कहीं ज्यादा वो बेचारे बहुत काम करते हैं ना तो थक जाते हैं, तो वो बोलते हैं कि क्या है खाने में, तो राजमा चावल रखा, वो देख लेंगे, अच्छा ठीक है। उसके बाद और क्या है देखिए, full touch smart display, enjoy your favourite entertainment in the kitchen with Samsung TV plus on the fridge. मतलब कहीं गलती से वो, वो जो 64 लाख का टीवी छोड़ के अल्ट्रा स्लिम वाला वो जो आए होंगे यहाँ पानी पीने के लिए, तो वो थोड़ा सा छूट जाएगा टीवी, तो वो <laughs> फ्रिज में भी टीवी लगा हुआ है।
एक टीवी का
चार टीवी का है। तो वो सोचिए आप कि आप देखिए कि टीवी भी फ्रिज के अंदर लगा हुआ है। मैंने आज तक कभी उसमें Facebook, Instagram, family hub application है और इस फ्रिज का दाम नौ लाख रुपए का है, नौ लाख रुपए। स्टीम ओवन 73 लीटर्स का steam oven, big size oven for commercial use, touch screen, 23 functions, 160 auto programs, ultra cool door, seamless integrated side trims. Steam oven है वो नौ लाख रुपए का है। 50 लीटर 1000 वाट का माइक्रोवेव ओवन 6 लाख रुपए का है। उसके बाद आइए चिमनी, 6 लाख रुपए का चिमनी। चिमनी तो जरूरी है, बहुत सब धुआं भरा हुआ है उसके अंदर, उसको निकालना है। कॉफी मशीन ढाई लाख रुपए का। अब इतना इतना चौंसठ लाख के बाद ढाई लाख रुपए की तो कोई औकात ही नहीं है। अब आते हैं बाथरूम में, बाथरूम के सामग्रियां के बाद विषय में बताते हैं। Hot water generator, air to water heat pump 2.25 kW of kilowatt of input power and 8.5 kilowatt of output power, 450 litres of storage tank, etcetera etcetera. बाईस दशमलव पांच लाख रुपए। मतलब ये हॉट वाटर जनरेटर, हम लोग को तो एक इमर्सन रॉड है, वो इमर्सन रॉड मेरे तो बचपन से डरता था, पता नहीं उसमें करंट न लग जाए। उसको प्लास्टिक से लगा करके बीच में एक हम लोग टांगते हैं, क्या बोलते हैं उसको, वो जो हैंगर होता है, हैंगर रख के, किसने बोला कि हैंगर में इमर्सन रॉड टांगो तो बाल्टी में करंट नहीं जाएगा, तो हैंगर से टांग देते हैं इमर्सन रॉड को। आजकल गीजर आ गया है, पहले तो सबको इमर्सन रॉड से नहाते थे। अब यहां पर तो 22 लाख रुपए का हॉट वाटर जनरेटर है। ये आम आदमी, ये आम आदमी है, 22 लाख रुपए का, 22.5 लाख रुपए का हॉट वाटर जनरेटर। और फिर superior water supply and sanitary installations, मतलब जो सेंट पाउडर रखने के लिए सब होता है ना नीचे सब, वो बड़ा बड़ा सब मिरर होता है बेसिन के पास, उसका 15 करोड़, 5 लगा हुआ है घर में, एक का 3 करोड़ है, 5 गुना 3 15 करोड़ रुपए का ये सब सैनिटरी इंस्टॉलेशंस लगा है। और उसके बाद है ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, ये 2.10 लाख का है, चलेगा। मतलब अब जहां चौंसठ चौंसठ लाख करोड़ों में जा रहा है, पर्दे छह लाख छह करोड़ के हैं, तो ये 2.5 लाख का क्या है। रेलिंग, घर में रेलिंग लगा है 1.2 करोड़ का। Grand aged brass entrance, outdoor light, outdoor light 10 lakh रुपए का। Wooden door and glass door 70 lakh रुपए का। डेकोरेटिव पिलर्स 36 लाख रुपए का। और अब आता है टोटो, टोटो भी है मेरे पास।
टोटो टॉयलेट, टोटो स्मार्ट टॉयलेट, ये अभी पूरे मीडिया में चला है, हम लोग तो देख के पूरा अध्ययन करके आए हैं टोटो स्मार्ट टॉयलेट के ऊपर। ये है टोटो स्मार्ट टॉयलेट, आप देख सकते हैं। इसमें क्या फीचर्स हैं टोटो स्मार्ट टॉयलेट में। ये arvind kejriwal जी के अनेकों जगह सात कमरों में लगा था, ऐसा मीडिया में बताया गया है। एक टॉयलेट लगभग दस से बारह लाख रुपए का है, तो करोड़ों में टॉयलेट के है। इसमें रिमोट कंट्रोल है, ये ऐसा नहीं चलता है, रिमोट कंट्रोल। ये टोटो टॉयलेट का रिमोट कंट्रोल है। मैं पूरा एक्सप्लेन करूंगा, आप थोड़ा अन्यथा मत लीजिएगा, क्योंकि शौचालय भी महत्वपूर्ण है। और ऐसा है कि आम आदमी जब आम आदमी के नाम पे आप जीत के आते हैं और इस प्रकार का टोटो यूज करते हैं तो इसको पर्दाफाश करना जरूरी है, इसको कोई अन्यथा ना ले। क्या होगा, ये बटन दबाइएगा, एक बटन दबाने से ये जो कवर है ये अपने आप खुल जाएगा, मतलब आपको हाथ से नहीं उठाना है, वो अपने आप कवर खुलेगा। दूसरा बटन है, उस पर एक सीट है, वो सीट भी अपने आप खुलेगा, मतलब आपको नहीं करना है कुछ भी, वो सीट अपने आप खुलेगा, आपको गलत हाथ नहीं लगाना है, बटन दबाना है तो सीट उठ जाएगा। उसके बाद क्या होगा, तीसरा बटन है, आपको लगता है कि मतलब आप पानी बचाना है, दिवाली आ रहा है, होली, होली के समय पानी बचाना होता है ना, दिवाली के समय पोल्यूशन होता है, होली के समय पानी बचाना होता है तो इको फ्लश करिएगा, कम पानी में फ्लश हो जाएगा, इको फ्लश। फिर आपको लगता है नहीं नहीं इको फ्लश से काम नहीं चला, ये इको फ्लश का है, इको फ्लश से नहीं होगा काम, तो फुल फ्लश, पूरा बहुत पानी जाएगा उसमें, थोड़ा ज्यादा हो जाएगा, तो एनवायरमेंटलिस्ट लोग नाराज हो सकता है, इसलिए ये इको फ्लश का भी इसमें अपॉर्चुनिटी है। और उसके बाद है सीट टेम्परेचर, आप देख सकते हैं सीट का टेम्परेचर, मतलब कहीं ठंडे में बैठे तो उछलना पड़े, तो इसलिए अभी ठंडी की दिन आ रही है, इसलिए आपके हाथ में ये बटन रहेगा। अरे हंसिए मत, ये हंसने का विषय नहीं है, आप सोचिए ये आम आदमी का विषय है। मतलब जो आ, जो घर नहीं लूंगा, बंगला नहीं लूंगा, मैं तो आम आदमी हूं। आप सोचिए, मतलब यहां पर रेनॉल्ड्स, यहां रेनॉल्ड और पीछे पकड़े हुए हैं रिमोट। आप सोचिए ऊपर रेनॉल्ड नीचे रिमोट, ये तो हालत है। तो इसमें यहां पर है क्या है, ये सीट टेम्परेचर, उसका टेम्परेचर भी वो कंट्रोल करेंगे, मतलब रिमोट के माध्यम से। फिर है स्टॉप, पता नहीं क्या स्टॉप हो जाएगा, चलिए जो भी है वो मतलब सा, सारा कुछ स्टॉप हो जाएगा, पूरा सिस्टम बंद हो जाएगा। हाँ, उसके बाद है फ्रंट, रियर और ड्रायर, ड्रायर भी है। फिर यूवी क्लीनर, मुझे नहीं पता यूवी क्लीनर क्या, अल्ट्रावायलेट रेज वेज निकलेगी शायद।
फिर यूवी क्लीनर है, फिर वाटर टेम्परेचर, वो तो सीट का टेम्परेचर जो है सो है, फिर वाटर टेम्परेचर भी उचित होना चाहिए, नहीं तो फिर ठीक नहीं होगा, तो वाटर टेम्परेचर भी है। और उसके बाद आप देख सकते हैं यहां पर मसाज करने की सुविधा भी है, मतलब जो पानी जाएगा वो किस प्रकार का मसाज करेगा, तो वो spiral massage by the water, एक स्पाइरल मसाज है। और उसके बाद एक पता नहीं क्या है, वो भी ऐसा मसाज है पता नहीं, और प्रेशर, प्रेशर भी है। मतलब हर चीज का ख्याल रखा गया है, हर चीज का ख्याल। मतलब मुझे तो लगता है कि जहां पनाह लोगों के पास भी इस प्रकार का किसी फैसिलिटी नहीं होगी जो फैसिलिटी हमारे केजरीवाल जी के पास इस रिमोट में थी। आप बताइए, रेनॉल्ड पेन लगा करके, डबल एक्सेल शर्ट पहन करके, हवाई चप्पल पहन के, एक बार राष्ट्रपति भवन में भी हवाई चप्पल पहन के गए थे, हमको याद है, वहां पर भी हवाई चप्पल पहन करके ऐसे बने हुए थे जैसे बाप रे बाप। ये पूरा वो जो हम छोटे में बचपन में आर के लक्ष्मण जी का कार्टून नहीं देखते थे, कॉमन मैन, मतलब वो कॉमन मैन बने हुए थे। अब ये रिमोट देख के तो विश्वास भी नहीं हो रहा है। टेम्परेचर कंट्रोल, Arvind Kejriwal जी आप बुरा मत मानिएगा, ये विषय थोड़ा ऐसे हास्यास्पद बन जा रहा है, मगर ये हास्यास्पद विषय नहीं है, ये सोचनीय विषय है। अभी तो रिमोट कंट्रोल, आप राजा महाराजा हैं तो रिमोट कंट्रोल टेम्परेचर का आपके सीट का आपके हाथ में है, मगर जब जनता वोट डालेगी तो रिमोट कंट्रोल टेम्परेचर का उसके हाथ में रहेगा। और मैं गारंटी दे रहा हूं, तवे पे बैठाएगी, तवे पे। टेम्परेचर इतना गर्म होगा बैठ नहीं पाइएगा, तवे पे बैठाएगी। और फिर मुझे शिंदे जी याद आ रहे हैं, आप कुछ अन्यथा मत लीजिएगा, शिंदे जी ने बताया था पाकिस्तान में फट गई थी फिर जल जाएगी। क्या कॉन्फिडेंस, कांग्रेस की कॉन्फिडेंस फटी हुई और इनकी कॉन्फिडेंस जली हुई निकलेगी। अगर इसी प्रकार से आप रिमोट कंट्रोल का इस्तेमाल करिएगा तो हिंदुस्तान की जनता है ये, आप हमें बेवकूफ नहीं बना सकते हैं मिस्टर केजरीवाल। तमाम फोटो मैं लेके आया हूं घर का, मुझे दिखाने का मन तो कर रहा है, प्रेस कॉन्फ्रेंस लंबा हो जाएगा। आप सोचिए करोड़ों करोड़ रुपए खर्च किए गए और मीडिया के माध्यम से खबर भी आई है कि आप ये कमोड लेके चले गए हैं, एक टोटी लेके चला गया, एक टोटो लेके चला गया, ये क्या चल रहा है? आप टोटो वापस करिए, और टोटो <laughs> नहीं नहीं टोटो वापस करिए, आप टोटो वापस करिए। आज पूरी हिंदुस्तान टोटो को देखना चाहती है, टोटो की नुमाइंदगी होनी चाहिए और पूरी हिंदुस्तान जानना चाहती है ये कितनी आम है और कितनी खास है, कितनी खास है वो इसी से पता चल रहा है।